तो स्वागत है आपका Gyapan Academy की इस बहुत ही शानदार क्लास में। इतिहास का क्लास है, इतिहास से आपको बहुत अच्छा इसमें ट्वेल्थ क्लास में क्वेश्चन रहेगा और बहुत मस्त मस्त क्वेश्चन है। आपको बस कमेंट में आपको इतना कमेंट करना है, देखिए कमेंट करने से आपको क्वेश्चन आंसर याद हो जाएगा। कमेंट जो भी हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बोलेंगे हर क्वेश्चन को कमेंट में आंसर करना है ताकि पता चले कि आप कितना एक्टिव हैं। देखिए देखने से क्या होता है, आप थोड़ा देर के लिए समझिए कि आप अगर वीडियो को सिर्फ देख रहे हैं तो देखने से सिर्फ आंख ले लिया, ऑब्जर्व कर लिया और फिर वो हट जाएगा। लेकिन आप जब कमेंट कीजिएगा तो उससे सभी इंद्रियां आपकी काम करेंगे और बहुत अच्छा से आपको याद हो जाता है। थोड़ा बहुत लिखने से याद होता है कि नहीं, तो इस तरह से अच्छा वैसे कमेंट में कुछ जाता नहीं है, ठीक है। और वीडियो बहुत अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में, एडिट करने में बहुत मेहनत लगा है क्वेश्चन को सेट करने में। चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो आज का क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए तो यहाँ पे आईने अकबरी में भूमि को विभाजित किया गया था। भाई कितने भागों में, तो पांच भागों में विभाजित किया गया था, ये रट लीजिएगा। और आपसे क्वेश्चन ये पूछेगा कि आईने अकबरी किसने लिखा था, आपको बताना है आईने अकबरी किसने लिखा था कमेंट में। वैसे इसका पूरा का पूरा डेटा हम लिख भी दिए हैं, ठीक है, कि भाई पांच खंडों में जो तोड़ा गया था, तो यहाँ पे लिख दिए पहला खंड में सम्राट के राजा के परिवार के बारे में लिखा गया था, दूसरे में नौकरशाही वगैरह सेना के बारे में, नागरिक तंत्र के, और तीसरे खंड में मुगल पूरे साम्राज्य के बारे में लिखा गया था, प्रशासनिक संरचना। तो क्वेश्चन ये पूछा था कि यहाँ आईने अकबरी के किस खंड में प्रशासनिक संरचना का विस्तार किया की चर्चा है, तो तीसरा खंड में प्रशासनिक, चौथा खंड में हिंदू दर्शन, सामाजिक रीति रिवाज के बारे में, ठीक है। एक और बात बताते हैं कि अकबर ने तंबाकू नहीं, ये तंबाकू की शुरुआत की थी और जहांगीर ने इसे बंद कराया था। अकबर इतना तंबाकू खाने लगा कि इनको डर लग गया और जहांगीर ने इसे क्या करा दिया, बंद करा दिया। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पे एक और है, अंततः पांचवें खंड में बादशाह अकबर ने अकबर की कही गई बुद्धिमानी भरी बातें हैं। बुद्धिमानी भरी बातें अकबर जो जो बोला है वो वह पांचवा खंड में। तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल शासक ने शुरू किया था, अकबर, और बंद किसने कराया था, जहांगीर। तो ये ऑप्शन हो जाएगा। कमेंट कीजिए फटाफट और सेशन को बाबू शेयर कर दीजिए, ठीक है। आप मतलब अगर चाहते हैं कि और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास, और लेकिन आप चाहेंगे कैसे, आपको तो लगेगा कि बाप रे पड़ोसी का ज़्यादा नंबर आ जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ देखिए प्लीज़ सेशन को शेयर कर दीजिए। अकबर के वित्त मंत्री का नाम टोडरमल था, क्या नाम था, टोडरमल, ये याद रखिएगा। यहाँ देखिए भारत में तंबाकू का पौधा कहाँ से लाया गया था, पुर्तगाली लाया था। सबसे पहले भारत में पुर्तगाली आया था तो पुर्तगालियों ने आया था। यहाँ लिख दीजिए और क्या क्या लाया था, तंबाकू, अनानास, पपीता, काजू और मिर्चा, ये सब पुर्तगालियों की देन है। सोलह सौ पाँच ईस्वी द्वारा मिर्चा लाया गया था सोलह सौ पाँच में। अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? जहांगीर ने प्रतिबंध लगाया। किसने लगाया? जहांगीर ने प्रतिबंध लगाया। मुगल वंश का, यहाँ देखिए मुगल वंश का चौथा शासक जहांगीर था। तो पहला शासक कौन था? बाबर था, जिसका शासनकाल 1526 से 1530 तक था। ये पिता तैमूर वंश के थे और माता चंगेज खान की औलाद थी, मतलब चंगेज खान के वंशज थे। 1526 से लेकर के और 30 तक था ना। 26 में पानीपत का युद्ध इब्राहिम लोदी के साथ, 26 में पानी पिया, पानी पीने के बाद 27 में खानवा खाना का युद्ध, उसके बाद से भाई खाना वाना खा लिया तो चांदी सोना इकट्ठा किए, तो 28 में चंदेरी का युद्ध और उन्नीस सौ उनतीस में घाघरा का युद्ध किए। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि शिकार के समय रास्ते में पड़ने वाले गांवों में भू राजस्व संबंधित जानकारी किस सम्राट ने सर्वाधिक प्राप्त की है? अकबर ने प्राप्त की है। ये जाते थे, घूमते थे शिकार करने, हर स्थिति को गांवों को देखते थे। अब देखिए किस ग्रंथ में, देखो पूरे मुगल बादशाह में सबसे अच्छा कोई शासक था तो वो था अकबर, ठीक है। जोधा अकबर देखिए ना, तो वही वाला अकबर। किस ग्रंथ में बाबर ने अपने, बाबर से लेकर के अकबर तक के काल लिखा गया है, तो अकबरनामा में ये लिखा गया है, ठीक है। अकबरनामा में पूरा का पूरा काल लिख दिया गया है। अकबरनामा के रचना कौन, किसने किया था? अबुल फजल ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है कि सोलहवीं सत्रहवीं सदी के दौरान हिंदुस्तान में कितने फीसदी लोग रहते थे? तो पचासी परसेंट लोग गाँवों में रहते थे, याद रखिएगा। लेकिन अब नहीं रहते हैं, बहुत लोग अब अपना काम धंधा करना शुरू कर दिए हैं। खेतीहर समाज की बुनियादी ढांचा क्या है? गांव होगा, खेत कर, खेती में काम करने वाले अधिकतर गांव में रहेंगे, वैसे थोड़े मर्सिडीज से निकलेंगे। यहाँ देखिए कृषि के अलावा अन्य किस वस्तु के उत्पादन में ग्रामीण सही थे? तो भाई खेती तो करते थे, लेकिन पता है शक्कर और तेल ये सब भी क्या करते थे, आप उत्पादन करते थे। आपको पता होना चाहिए कि तेल भी एक उद्योग है, व्यापार है, और चीनी भी बनता है, तो ये सब किसान का ही तो काम है, ठीक है। भले बड़ा बड़ा फैक्ट्री लोग लगा लेते हैं, लेकिन किसान के से ही चीज़ों से ही बनता है। सोलहवीं सत्रह सोलहवीं सत्रहवीं सदी का सबसे ऐतिहासिक ग्रंथ कौन है? आईने अकबर, याद रखेगा, या अकबरनामा, ये भी हो जाएगा। कृषि, कृषि का रीढ़, अच्छा खेती किस पर डिपेंड है? पानी बारिश होगा तब है ना, तो मानसून पर डिपेंड है, सिंपल, ये तो आपको याद होना ही चाहिए। और कमेंट में बताइए बाबू आपकी आपकी तैयारी कैसी हो रही है और किस तरह से और क्या-क्या परेशानी आपके साथ आ रहा है। हम आपके साथ हमेशा है। जिस तरह से आपको दिक्कत हो रहा है कि सर ये क्वेश्चन थोड़ा सा डाउट हो रहा है, थोड़ा सा करा दीजिए, तो टेंशन मत लीजिए बाबू, हम करा देंगे, ठीक है। कौन सी बाहरी ताकतें ग्रामीण दुनिया में दाखिल हुई? तो मुगल, मुगल बाहरी ताकतें ग्रामीण दुनिया में दा-, दाखिल हुई, ये पहला हो जाएगा। अबुल फजल द्वारा लिखे गए ग्रंथ कौन है? तो यही है आईने अकबरी, अभी बताए थे आईने अकबरी या अकबरनामा, ठीक है।
अगला है, अगला क्वेश्चन देखिए, गुजरात में कितने एकड़ जमीन वाले किसान समृद्ध होते हैं? कितना जमीन हो जाएगा तो कहा जाएगा गुजरात के किसान बहुत अमीर है? छः बीघा, छः याद रखिएगा। कितना एकड़ बोला है जी, एकड़, छः एकड़। एक एकड़ में कितना होता है? सत्ताईस कट्ठा होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा और नीचे भी इसका देख लें हम लोग। बंगाल में पाँच एकड़ है तो आप बहुत पैसे, पैसे वाले हैं, बहुत ज़मींदार हैं। और उसके बाद से असम में दस एकड़ है, ठीक, वाले को क्या बोला जाता है? संविधान को, सॉरी मिस्टेक हो गया, इनको समृद्ध बोला जाता है जिसके पास दस एकड़ है। अधिक वर्षा वाले स्थानों की प्रमुख फसल क्या है बता दीजिएगा। तो अधिक ज़्यादा वर्षा के चावल बर्दाश्त कर सकता है, और सबसे ज़्यादा चावल कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में होता है, और गेहूँ आपको होता है उत्तर प्रदेश में। मुगल काल में भारत में उगाई जाने वाली ज़्यादा फसलें कौन सी थी? तो सबसे ज़्यादा चावल, गेहूं, ज्वार और बाजरा ही सब ज़्यादा उपजाया जाता था। राजस्थान और महाराष्ट्र दोनों प्रांतों में भारत की किस भाग में आते हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि ये देखिएगा तो राजस्थान आ जाएगा इस इलाका में और महाराष्ट्र आ जाएगा इस इलाका में, तो ये पश्चिमी इलाका है, इधर पूरा होता है, इधर पश्चिमी इलाका में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि अकबर द्वारा कब अपने कर्मचारियों को आदेश दिया गया? क्या आदेश दिया गया? कि गांव में खेतिहरों की संख्या का सालाना हिसाब रखा जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? पंद्रह सौ बयासी, पंद्रह सौ पैंसठ हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा, ये पंद्रह सौ पैंसठ हो जाएगा। जोबानी कारेरी कहाँ का यात्री था? ये चीन का यात्री था। इसी तरह नाम होता है जोबानी कारेरी, प्रोफेसर फुंग सुंग डुंग, ये कुल होता है। चलिए अगला क्वेश्चन बाबू देखिए, आने वाले आ, भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था? तो सबसे पहले पुर्तगाल के ना आया था वास्को डी गामा, चौदह सौ अंठानवे में आया था, मई में आया था, मई याद रखिएगा। अबुल फजल की जीवनी आईनी अकबरी, अबुल फजल की जीवनी आईनी अकबरी के किस भाग में वर्णित है? तो ये हो जाएगा पांचवा भाग में, ये अपने ही जीवनी के बारे में लिख दिए हैं। पेशकश का अर्थ क्या है? पेशकश का अर्थ माने नहीं होता है कि हम तुमको ये लीजिए पेश करते हैं, भेंट करते हैं, देते हैं, तो ये भेंट हो जाएगा ये वाला। अगला क्वेश्चन यहाँ पे अगला लेसन का, केवल मुगल काल के कुछ कालांश माना जा सकता है। तो मुगल कब से कब तक माना जाता है? तो देखिए पंद्रह सौ तीस से चालीस ये वाला आपका पूरा का पूरा डेट हो जाएगा। अब देखिए <clears throat> अंग्रेजों में मुगल दरबारी इतिहासकारों द्वारा लेखक कार्य का आधुनिक इतिहासकार का मूल पाठ शैली है। तो यहाँ देखिए समझिएगा, आप थोड़ा देर के लिए सोचिए कि अंग्रेजों द्वारा इतिहास को क्या कहा जाता है। तो देखिए जब कोई बीमारी ज़्यादा दिन पुराना हो जाता है ना, कोई चीज़ पुराना हो जाए, उसे क्या कहते हैं? क्रॉनिकल कहते हैं, या इतिवृत्ति माने बीती हुई बात को इतिहास कहते हैं। इति यानी बीती, हास यानी कहानी, तो इतिवृत्ति वही लिखा है। तो अंग्रेज इसको इंग्लिश में क्रॉनिकल बोले हैं, याद रखिएगा, दरबारी इतिहास को क्रॉनिकल।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है मुगल नाम का व्युत्पन्न हुआ मगध, मध्य एशिया, मंगोल, ये हो जाएगा मंगोली नामक पुस्तक, ये मंगोल से हो जाएगा। कौन हो जाएगा? मंगोल से। मुगल वंश के शासकों ने स्वयं के लिए, स्वयं अपने लिए जो नाम दिया वो था तैमूर। तैमूर के वंशज माने जाते थे ये, तुर्क के तैमूर। अब देखिए पितृ के प, पितृपक्ष से सॉरी पितृपक्ष के तुर्क शासक के तैमूर वंशज थे, आपको बताया भी था। औरंगजेब की मृत्यु 1707 ईस्वी में हो गई। सबसे क्रूर शासक माना जाता है औरंगजेब को, ठीक है। ये देख लीजिए, मुगल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक बाबर था। सबसे पहले मुगल ला, कौन लाया? फरगाना का शासक था। ये भी आपको पता होना चाहिए कि फरगाना का ये शासक था। आके बाद में काबुल भी कब्जा किया, और जब इंडिया आया ना तो दोनों फरगाना भी गया और काबुल भी गया, तो ये वाला बाबर हो जाएगा। बाबर मात्र छब्बीस से पंद्रह सौ छब्बीस से लेके 1530 तक शासन किया और यहाँ पे 1530 में इसकी मृत्यु हो गई और बाद में इसका बेटा हुमायूं आया। अगला क्वेश्चन है नसरुद्दीन हुमायूं का कार्यकाल, तो ये 30 से शुरू किया है, 30 से 40 और उसके बाद से ये 40 तक क्यों रोक दिया गया? क्योंकि 40 में आ गया था एक शेर शाह सूरी इसको, और हुमायूं को इतना मार मारा, मतलब पानी में दौड़ा दौड़ा मारा था हुमायूं को, ठीक है। पता है क्यों पानी में दौड़ा के मारा था? क्योंकि वो बिहारी था और बिहार में तो लात घुसा मुँह का सब चलता है ना, ठीक है, तो हुमायूं इसको मारा था। <clears throat> मुगल साम्राज्य में सामान्यतः महानतम सम्राट माना जाता है। सामान्यतः महानतम सम्राट किसे माना जाता है? अकबर को माना जाता है, जोधा अकबर को, क्योंकि ये हिंदू मुस्लिम दोनों के पक्षधर था, ठीक है, क्योंकि जोधा से शादी किया था ना। 1556 से लेकर 1605 तक ये देखिए हिंदकुश पर्वत तक अपना साम्राज्य को फैलाया हुआ था, ये आपको पता होना चाहिए। कौन? अकबर। मुगल के शासक, मुगल के किस शासक को और सॉरी अंग्रेज़ों ने उखाड़ फेंका? तो ये देखिए बहादुर शाह। पता है हुआ क्या, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, याद रखिएगा, तो अठारह सौ सत्तावन के दिल्ली में शासन कर रहे थे कौन? बहादुर शाह जफर। और इनको यहाँ पे इतना मार मारा और इनके बेटे को इनके सामने ही कत्ल कर दिया और इनको भेज दिया रंगून। रंगून जाइए और आराम, आराम कीजिए बुढ़ऊ, अब क्या कर रहे हैं, उम्र हो गया। तो रंगून में इनकी मृत्यु हो गई बहादुर शाह जफर की। अब देखिए औरंगजेब का देहांत कब हुआ? तो वही उन 1707। ये 3-4 बार क्वेश्चन पूछा है, इसको मस्ट वी वी आई लगा लीजिए बाबू। औरंगजेब की मृत्यु कमेंट कर दीजिए एक बार, प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, आपको याद हो जाएगा। आपको याद करना है, रिक्वेस्ट हम कर रहे हैं, बताइए। चलिए, बहादुर शाह जफर को उखाड़ फेंका गया, तो उखाड़ फेंका गया तो ये बहादुर शाह जफर को उखाड़ फेंका कौन? मराठा ने, सिखों ने, जाटों ने, अंग्रेजों ने उखाड़ फेंका था। इसमें सोचना क्या है।
आलमगीर जिस मुगल सल, मुगल सम्राट का एक पदवी था उसका नाम था आलमगीर, औरंगजेब को कहते हैं, याद रखिएगा, औरंगजेब को आलमगीर कहते हैं। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, चंगताई तुर्क माने तुर्क में जो रहते हैं, तुर्क के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सर्वाधिक ठीक है? तो यहाँ चंगताई माने चंगेज खान का सबसे बड़ा पुत्र का वंश को चंगताई कहते हैं। अगला क्वेश्चन, अकबर ने सोच समझकर जिसको दरबार का मुख्य भाषा बनाया वो कौन सा था? हिंदी तो था नहीं, अरबी था नहीं, फारसी। अकबर, जोधा अकबर में फारसी को दरबार का भाषा बनाया गया, ठीक है। अब देखिए जिस पुस्तक के अनुवाद में रज्मनामा, ये महाभारत को कहते हैं, याद रखिएगा, महाभारत को क्या बोलते हैं? रज्मनामा। रज्मनामा का मतलब होता है जंग का किताब, क्या होता है? जंग। तो महाभारत में लड़ाई वड़ाई ना हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये वाला। और शायद नीचे यहाँ लिख भी दिए हैं, ये फारसी अनुवाद कराया गया था, ठीक है, रज्मनामा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि मुगलकालीन इतिहास के, मुगलकालीन भारत के इतिहास की जानकारी कहाँ से मिलती है? तो मुगलकालीन भारत के इतिहास की जानकारी मुगल शासकों के द्वारा लिखित आत्मकथा, इससे तो मिलता है भाई। मुगल शासकों द्वारा इतिहास द्वारा लिखित, हाँ मुगल द्वारा जो इतिहास लिखा है वो भी, ये सब हो जाएगा। जब दो से ज़्यादा है तो इसमें अधिक हो जाएगा। तुजुके बाबरी के लेखक कौन है? तुजुके बाबरी के लेखक अपना बाबर ने खुद लिखा था, ठीक है, तुजुके बाबरी। यहाँ देखिए बाबरनामा जिसे तुजुके बाबरी के नाम से भी जाना जाता है। बाबर और जहांगीर मुगल साम्राज्य में केवल दो सम्राट हैं जिन्होंने अपनी जीवनी खुद लिखी है। कौन कौन? बाबर और कौन? बाबर और जहांगीर, ठीक है, याद रखिएगा। वैसे आप कमेंट में बताइए कि जहांगीर किसका पुत्र था, ठीक है। इसका नाम एक और रखा गया था, उसका नाम पता नहीं, ध्यान से उतर रहा है हमको। जहांगीर, जहां तहांगीर का नाम था, थोड़ा भी याद नहीं आ रहा है, ठीक है। एक धर्म गुरु के नाम पर रखा गया था। बाबरनामा किस भाषा में लिखा गया है? जाहिर सी बात है तुर्क भाषा में, सॉरी तुर्की के ये लोग थे तो तुर्क भाषा में लिखा गया है। यहाँ देखिए, यहाँ इन लोगों का मातृभाषा ही तुर्क था। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, याद रखिएगा, किसके साथ लड़ा गया? तो ये इब्राहिम लोदी के साथ लड़ा गया, बाबर और इब्राहिम लोदी से लड़ा गया, जिसमें इब्राहिम लोदी हार गया, ठीक है। चलिए यहाँ लिख भी दिए, खनवा का युद्ध बाबर ने किस राजपूत राजा के साथ लड़ा था? राणा संगा के साथ लड़ा। खनवा का युद्ध 1527 में, 26 के बाद क्या हो जाएगा, 27 में लड़ा था राणा संगा के साथ, यहाँ लिख भी दिए। कौन सा शासक हुमायूं के पतन का कारण बना? शेर शाह सूरी बड़ी मार मारा था 40-42 में।
अगला क्वेश्चन है बाबू, कमेंट कीजिए, ठीक है, किस शासक ने ग्रैंड ट्रंक रोड को भाई अपने सरायों के निर्माण के लिए बनाया था, व्यापारों के लिए याद रखना होना चाहिए, ठीक है। तो शेर शाह सूरी ने ग्रैंड ट्रंक रोड आपको ज्योग्राफी में पढ़ाए थे, बहुत अच्छा मैप दिखा करके, ठीक है, कि शेर शाह सूरी ने अफगानिस्तान से लेकर के और कोलकाता तक चलाया था Sher Shah Suri grand trunk road. उसका ट्रिक आपको बताए थे कि ससुर की ट्रक कोलकाता से अमृत पी के नाच रही है, ससुर की ट्रक कोलकाता से, इसका ट्रिक भी आपको उसमें बता दिए थे, ट्वेल्व क्लास का ही है। अकबर कब सिंहासन पर बैठा? तो भाई अकबर बैठा था, अकबर, ये आपको कौन सा आंसर हो जाएगा, पचहत्तर, पचहत्तर होना चाहिए। देख लेते हैं, नीचे लिखे होंगे ज़रूर, जहांगीर वगैरह नहीं दिया है। तो ये अकबर आपको जोधा अकबर जी सेवेंटी, इसको आप कमेंट में बताइएगा, ये हमारे ध्यान से उतर रहा है। मान लीजिए कि पहला शासक हो जाएगा बाबर, बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर तो आएगा, लेकिन उसको तो जेल में भी डाला गया था जोधा अकबर को, इसके पुत्र ने ही जेल में डलवा दिया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, अकबर जब गद्दी पर बैठा तो उसकी उम्र वो तो तेरह बरस था, वो तो बहुत कम उम्र में बैठा था। अब देखिए नूरजहाँ किसकी पत्नी थी? नूरजहाँ किसकी पत्नी थी? आप बताइए कमेंट में कि नूरजहाँ किसकी पत्नी थी, अकबर का, हुमायूं का, जहांगीर का। तो आप कमेंट में बताइए। वैसे हम टिक लगा भी दिए हैं कि नूरजहाँ किसकी, जहांगीर की पत्नी थी और ये बीसवीं पत्नी थी, ज़्यादा नहीं मात्र बीसवीं पत्नी थी, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब बताओ कि पूरे मुगल काल में स्वर्ण काल किसे कहा जाता है, सबसे सुंदर काल किसको कहा जाता है? तो शाहजहाँ के काल को, क्योंकि इसमें प्रेम लीला है। शाहजहाँ, शाहजहाँ के बेटा ने ही क्या किया था, इसको जेल में डाल दिया था, कारागाह में। चलिए दक्षिण राज्य अगर बात करें अहमदनगर के अंतिम रूप से किसने विजित किया, तो अंतिम रूप से शाहजहाँ इसको विजित कर लिया था। अगला है कि किस मुगल किस समय किसके समय मुगल प्रांतों की संख्या सबसे अधिक थी? औरंगजेब के समय मुगल प्रांतों की संख्या सबसे अधिक थी, ठीक है। मीर बख्शी नाम का अधिकारी प्रमुख है सैन्य के लिए, सैन्य विभाग संभालता था मीर बख्शी। किसी अच्छा सेना जल्दी किसी को नहीं बकसती है ना, तो ये याद रखिएगा मीर बख्शी किसी को नहीं बकसता है सेना का। किस मुगल सम्राट ने अपने पिता को, को का बंदी गृह बताए थे ना, शाहजहां को बंदी गृह बना लिया था, तो औरंगजेब, औरंगजेब अपने पिता को, पिता का क्या नाम था, शाहजहां, शाहजहां, ठीक है। अब मुमताज यही ना ताजमहल बनवाया लो, तो शाहजहां हो जाएगा। ये तो एक दिमाग खराब कर दे रहा है, चलिए कोई बात नहीं।
परेशानी आज भर है, मतलब थोड़ा दिन के लिए है, परेशानी पूरी ज़िंदगी नहीं रहता है। औरंगजेब कब गद्दी पर बैठा? तो ये बैठा सोलह सौ अंठावन में, मर गया सत्रह सौ सात में, इसकी मृत्यु हो गई। देखिए बाबू अभी एग्ज़ाम है ना, देखिए अभी एग्ज़ाम के बाद आप कुछ तैयारी नहीं कर पाएंगे, ये मत सोचिएगा एग्ज़ाम जिस दिन रहेगा एक दिन पहले भी कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अभी समय है आपके हाथों में, अभी बहुत कुछ कर सकते हैं, ठीक है। पंद्रह दिन बाद आपको जो करना है वो कीजिए बाबू, उससे बाबू किसी को देखिए गार्जियन भी आपको रोकने नहीं जाएगा, लेकिन बाबू अगर अभी नहीं पढ़ाई कीजिएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा, रिजल्ट में थोड़ा सा भी इधर हो जाएगा तो पता है पड़ोसन वाला या रिश्तेदार सबसे पहले फ़ोन करके पूछता है, ठीक है, कि क्या हुआ उसका रिजल्ट का, तुम जवाब देते देते थक जाओगे, ठीक है। निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? यही है जिसको मोह नहीं लगता था, औरंगजेब। औरंगजेब ने दोबारा जजिया कर शुरू कर दिया था, तो ये, ये था सिक्सटी सेवेंटी नाइन में, ठीक है, दोबारा जजिया कर। और इसे हटाया किसने था? तो अकबर ने, जोधा अकबर ने। जोधा बोले कि बताइए ना, जब आप मान लीजिए कि एक राजा है तो राजा है तो सबके लिए कर लगाइए, हिंदुओं के लिए भी लगाइए, मुस्लिमों के लिए भी लगाइए, इस तरह से उन्होंने कर को हटाया था। अब देखिए औरंगजेब ने कब हिंदुओं के होली, दिवाली और उत्सव पर प्रतिबंध लगा दिया? बोले ना इस सब पर प्रतिबंध लगाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा सोलह सौ पैंसठ में इन्होंने प्रतिबंध लगा दिया था। औरंगजेब ने किस सिख गुरु को मार दिया? तो ये तेग बहादुर को मार दिया था, ठीक है, इनके वध करवा दिया। अब देखिए औरंगजेब किस हिंदू विरोधी नीति का मथुरा के किन लोगों का विरोध किया था? तो जाट लोगों का। वैसे ये पता होना चाहिए कि जाट यानी कि पंजाबी लोगों का बड़ा विरोध करता था ये। सोलह सौ पचास सॉरी पचासी में मथुरा के जाटों ने किसके नेतृत्व में विरोध किया था? तो यहाँ गोकुल के नेतृत्व में, गोकुल उनके समय। खुर्रम किस शासक को कहा जाता है? शाहजहां को खुर्रम भी कहा जाता है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है कि बुंदल दरवा सॉरी बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा किस स्थान पर है? तो बुलंद दरवाजा फिर फतेहपुर सीकरी यहाँ पे है, ठीक है। अब यहाँ पूरा डेटा इसका लिख दिए कि कब किसने बनवाया था, तो उत्तर प्रदेश प्रांत के आगरा में, ठीक है, यहाँ से लगभग तिरालीस किलोमीटर ये लिखा है, फोर्टी थ्री किलोमीटर दूर फतेहपुर सीकरी में यहाँ पे क्या है, बुलंद दरवाजा है जिसको अकबर ने बनवाया था, जोधा अकबर। देखिए बहुत अच्छा काम किया है, ठीक है। बुलंद दरवाजा बहुत बड़ा है, ठीक है, आप देखे भी होंगे कहीं इमेज में ऐसे करके है, बहुत बड़ा दरवाज़ा। अगला क्वेश्चन है शेर शाह का सॉरी शेर शाह सूरी है का मकबरा कहाँ है? तो ये सासाराम में है, ठीक है, कहाँ है? सासाराम में। यहाँ पे देख लीजिए सोलह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को ये मकबरा बना था। वैसे सोलह अगस्त को मेरा जन्मदिन भी है, तो हमको तो हम तो कभी भूले नहीं, हम इस तरह से याद किए हैं। पंद्रह अगस्त जब बीत गया ना तो सोचे कि अरे यार आज़ादी उज़ादी हो गया, अब थोड़ा सा पैदा होते हैं, ठीक है, चलते हैं। सोलह सौ नौ में हाकिंस किन मुगल बादशाहों के दरबार में आया था? तो शाहजहां के दरबार में हाकिंस आया था। रट लीजिए शाहजहां मुमताज वाला।
राजमहल की पहाड़ी का मुख्य, एक मिनट ऊपर कुछ है नहीं ना, हाँ चलो ठीक है। राजमहल की पहाड़ी में मुख्यतः जो लोग रहते हैं वे क्या कहलाते हैं? तो पहाड़ी के संथाल कहलाते हैं। जो भी राजमहल कहाँ है? झारखंड में है, तो संथाल जनजाति झारखंड में ज़्यादा है, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दो नंबर, यहाँ पे अगला लेसन का है ये, कंपनी काल में अकबर शक्तिशाली जमींदारों के लिए जो शब्द का प्रयोग करता था उसे क्या बोला जाता था? राजा बोला जाता था, ठीक है। सब, सब, जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होता था उसे राजा बोला जाता था पहले के काल में। अठारहवीं सदी में बंगाल में नीलामी में कितने प्रतिशत से अधिक बिक्री फर्जी होती थी? तो लगभग लगभग पंचानवे परसेंट लिखा है, नाइन्टी फाइव परसेंट हो जाएगा उसमें, नाइन्टी फाइव, हाँ ठीक है, पचासी परसेंट लोग खेतीहर थे, हाँ यही होगा। अगला हो जाएगा स्तंभदारी बंदोबस्त, स्तंभदारी हो जाएगा, बंदोबस्त लागू किया गया तो ये कितने लोगों पर, जमींदारों पर हस्तांतरित कर दिया गया? पचहत्तर परसेंट जमींदारों पर ये हस्तांतरित बदला गया था। चार्ल्स कॉर्नवालिस का जीवन काल कब से कब तक? तो अड़तीस से पाँच ये हो जाएगा, अड़तीस नहीं ये वाला हो जाएगा सत्रह सौ अड़तीस से पाँच, ठीक है, अठारह सौ पाँच। अगला अमला, अमला बहुत बार पूछा गया, अमला किसके द्वारा भेजा गया था? ये जमींदारों के द्वारा भेजा गया। आपको कहिएगा सर ये अमला होता क्या है? तो देखिए जमींदार एक ऐसे व्यक्ति को रखते थे जो आके गांव में टैक्स वसूलता था, इसी व्यक्ति को बोलते हैं अमला। तो जमींदारे तो भेजते थे, यहाँ लिख भी दिए हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है यहाँ पे प्रायः जोरदार कहा जाता है, किसे कहा जाता है जी? प्रायः जोरदार, ये हो जाता है गांव, शहर, कस्बों और यहाँ सॉरी महानगरों और कस्बों, तो ये आपको हो जाएगा प्रायः जोरदार, ये गांव हो जाना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है महाजन मेहताब चंद की जीवनी, ये लिख लीजिएगा 1820, ठीक है, लेकर के और 1879 तक, यानी उनासी तक। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिटिश कंपनी द्वारा बंगाल में स्तंभदारी और अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया था? ऊपर ही लिखे थे और यहाँ भी लिख दिए हैं, कब? सत्रह सौ तिरानवे में। देखिए हम फास्ट कराने के पीछे वजह है, आपको ना कुछ समझा रहे हैं ना कुछ मोटिवेट कर रहे हैं। आप ऑलरेडी एग्जाम नज़दीक है ना तो मोटिवेट हो जाइए, आपका कंडीशन ही बहुत बड़ा मोटिवेशन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि किस विधि के अंतर्गत जमींदारों द्वारा एक निश्चित तिथि पर लगान को लगान कंपनी को देने का उनकी भूमि पर नीलाम होता है? तो ये हो जाएगा सूर्यास्त के पहले रूल था, ठीक है, कि पूरा का पूरा गांव से टैक्स वसूल करके दे देना, वरना अगली बार उनका जमीन दूसरे का हो जाएगा, नीलाम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नीलाम हो जाएगा, यही बोला गया था। यहाँ देखिए कितने प्रतिशत भूमि अस्थायी बंदोबस्त था? उन्नीस प्रतिशत अस्थायी था, उन्नीस अस्थायी, ठीक है। यहाँ देखिए अस्थायी बंदोबस्त में भूमि का मालिक कौन होता था? जमींदार होता था, ठीक है। रैयतबाड़ी व्यवस्था कितने प्रतिशत थी? इक्यावन प्रतिशत थी। कितने प्रतिशत? इक्यावन प्रतिशत थी। वैसे यहाँ लिखे भी है, हमको लगा ऑप्शन नहीं दिए हैं। रैयतबाड़ी व्यवस्था, यहाँ क्वेश्चन देखिए, रैयतबाड़ी व्यवस्था किसने लागू किया? तो ये आपको पता होना चाहिए, कैप्टन मुनरो नहीं जी, ये भी नहीं किए थे, लेकिन मुनरो, सर जॉन शोर और ये मुनरो ही हो जाएंगे, कैप्टन मुनरो, ठीक है, एकदम हंड्रेड परसेंट मुनरो ही होगा। दक्कन का विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर, ये क्या हुआ था आपको पता है? ये वाला, ये महाराष्ट्र वाले इलाका में जमींदार लोग गरीबों से को पैसा दे दिए। अब गरीब तो पढ़े लिखे थे नहीं, अब बहुत ज़्यादा ब्याज लेने लगे और अपने लाल एक किताब में रखते थे। गुस्सा आ गया जमींदारों को कि इतना पैसा कैसे बढ़ गया, पाँच सौ रुपये दे, दो दिन के बाद करके पाँच हज़ार दिए, ठीक है। तो जा करके इनके सभी कागज़ को किसान जला दिया था, जला दिया था पूरा का पूरा, और ये जला दिया था। अब उसके बाद बोला जाके जमींदार कि हमारा पैसा दो, तो बोला कहाँ लिखे हो, कहीं लिखे हो, तो वो तो था नहीं। उसके बाद से किसानों ने ज़बरदस्त पिटाई किया जमींदारों का, जमींदारों को वहाँ से इधर महाराष्ट्र इलाका छोड़ना पड़ा था अठारह सौ पचहत्तर में, ठीक है, दक्कन विद्रोह। अगला क्वेश्चन है कि राजमहल की पहाड़ी के विषय में जानकारी किस अंग्रेजों द्वारा मिलता है? तो बुकानन के द्वारा मिलता है, याद रखिएगा, राजमहल की पहाड़ी। पहाड़ी लोगों, लोग किस प्रकार की खेती करते हैं? झूम खेती। झूम खेती माने क्या होता है? मान लीजिए यहाँ अनाज उपजा दिए आप, अनाज उपजा दिए तो इसको जोता नहीं जाता था एक खेत को, यहीं पे इसको काट उट के जला के तीन साल बाद खेती किया जाता था, ठीक है, एक बार छोड़, ताकि उन लोगों का मानना था कि बार बार खेत की जोताई करने से ज़मीन की उपज शक्ति कम हो जाती है। कौन सी पत्रिका भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थिति को, स्थिति को सचित्र इंग्लैंड वासियों को बताता है? ठीक है, कौन सी पत्रिका थी भाई? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ये, यहाँ थोड़ा सा जूम करने दो, ये वाला हो जाएगा, देख लीजिए, इसको रट लीजिए, इलस्ट्रेटेड लंदन न्यूज़, ठीक है, उससे अच्छा इंग्लिश में लिख देता। चलिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शहीद होने वाला पहला व्यक्ति मंगल पांडे। पता है इन्होंने क्या किया? देखो अंग्रेजों ने, ये तो मंगल पांडे पंडित जी थे, और अंग्रेज जानते हो क्या, गोली जो होता है बंदूक का वो मुरझा जाता था, मुरझाना समझते हो ना, जंग लग जाता था। और जब जंग लग जाता था तो उन्होंने सोचा कि गोली को एक कवर में रखेंगे ताकि जंग नहीं लगेगा, ऐसे करके कवर बनाया गया था। आई कवर सुअर और गाय दोनों के चमड़ा मांस को मिला करके, ठीक है, और तब बनाया गया था। अब मान लीजिए पंडित जी हैं, अपने मुंह से ऐसे उसको खोला जाता था तो दांत से खींच करके, ठीक है, और तब इसको क्या किया जाता था, इस पैकेट को खोला जाता, तब गोली चलाया जाता। एक बार मंगल पांडे ये घटना को देख लेते हैं, उनको गुस्सा आ गया, अब तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो गया, और उन्होंने राइफल उठाया और दो व्यक्ति बाज और हीरोज दोनों को गोली मार दिया। इसी के लिए इनको फांसी दे दिया गया था, पहले व्यक्ति मंगल पांडे। उसके बाद तो पूरा का पूरा मेरठ की सेना ने ही विद्रोह कर दिया। तो पूछेगा सबसे पहले किस सेना ने विद्रोह किया, तो मेरठ, ठीक है। अब बाज को तो बजा दिया बढ़िया से।
यहाँ देखिए अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह कानपुर से शुरू हुआ था, नाना साहब ने शुरू किया था। याद रखिएगा कानपुर से ना, का आ नौ याद रहेगा, तो कानपुर से नाना साहब ने शुरू किया था, ये आप याद रखेंगे संतावन में। अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ते हैं, रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे सब लोग इसमें मिलेंगे। बंगाल आर्मी का पौधाशाला किसे कहा जाता है? अवध को कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लखनऊ में अवध के चीफ कमिश्नरी की स्वतंत्रता सेनानी ने हत्या कर दी थी, ठीक है। उस कमिश्नर का क्या नाम था? यूरोज नाम था, आपको बताए थे ना, यहाँ पे यूरोज था जिसको गोली मार दिया गया था, ठीक है। अगला है कि भारतीय सिपाही द्वारा किए गया विद्रोह कौन सा था? तो ये होता वेलनौर विद्रोह, ठीक है। अवध की स्वतंत्रता, अवध में स्वतंत्रता सेनानी का नेतृत्व किसने किया? तो अवध में बेगम हजरत महल ने किया था। धुंध पंथ किसे कहा जाता है? नाना साहब को धुंध पंथ कहा जाता है। नाना जी को क्या बोला जाता है? धुंध पंथ। मेरठ की छावनी 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ये सिपाही विद्रोह हुआ था मेरठ में। ये भी मिस्टेक से हो गया, जानते हो हम लोग के यहाँ एगो खराब आदत है शराब पीना, शराब पी के सब बक देना। अंग्रेज किसी से शराब पिला दिया किसी को, सब बकवा लिया, ठीक है। अगला देखिए, विद्रोहियों ने बड़े शहरों में अपने गुस्से का शिकार कर लिया, किसे कर लिया था? तो ये हो जाएगा साहूकारों को। बताया ना, साहूकार सेठ इजा करके और चमचागिरी, जितना अमीर सब उस समय का था ना, जितना अभी सब जिसके ज़्यादा लगभग लगभग ज़्यादा जमीन है उसके सभी लगभग पूर्वज अंग्रेजों का चमचागिरी किए। लगभग बोल रहे हैं, सबको नहीं, सीरियसली कोई नहीं लेगा, बहुत लोग मेहनत से भी कमाए। जमींदार कुंवर सिंह का संबंध किससे है? तो यहाँ इन वीर कुंवर सिंह को पता होना चाहिए, आरा, बिहार के आरा जिला के कुंवर सिंह थे, ठीक है। एनफील्ड राइफल, यही राइफल था जिसकी गोली को ऐसे खींचा जाता था, ठीक है। एनफील्ड राइफल को इस्तेमाल जिसने सर्वप्रथम शुरू किया वो गवर्नर जॉन, गवर्नर जनरल कौन था? तो ये कौन था? हार्डिंग था। यही हार्ड व्यक्ति था, किसी मुँह लगता ही नहीं था इसको, हार्डिंग था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सर्वप्रथम किस सैनिक ने हवा दिया? अठारह सौ सत्तावन में सबसे पहले मंगल पांडे ना, क्योंकि इनको ही सबसे पहले पंडित जी को फांसी दिया गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में होने वाले तत्कालीन कारण क्या थे? तो ये देखिए, चर्बी वाले कारतूस, याद रखिएगा, चर्बी वाले कारतूस। सिपाही ने मेरठ से दिल्ली पहुंचकर किसे अपना नेता बनाया? तो यही जिनको, जिनके बेटे को उनके सामने ही माना, मार दिया गया था, नाना साहब नहीं होंगे, बख्त खान नहीं होंगे, बहादुर शाह, इन्हीं के बेटे को इनके सामने ही मार दिया गया था और इनको रंगून भेज दिया गया था और इनकी मृत्यु रंगून में हुआ था। बहादुर थे लेकिन रंगून में इनकी मृत्यु हो गई थी। बिहार में अठारह सौ सत्तावन का बिगुल किसने फूंका था? कुंवर सिंह, बताए थे आरा जिला के।
विद्रोह के देखिए कमेंट कीजिएगा, याद हो जाएगा। थोड़ा हम फास्ट चल रहे हैं, आप स्लो कर लीजिए, आपके फ़ोन में तो सेटिंग है, आपकी सेटिंग नहीं, आपके फ़ोन में सेटिंग है। विद्रोह के किस केंद्र पर अंग्रेजों ने सर्वप्रथम पूर्व अधिकार जमाया? दिल्ली पर। वही दोबारा आ गए दिल्ली अठारह सौ सत्तावन तो सक्सेस हो ही गया था, इसी समय हम लोग आज़ाद हो जाते हैं, लेकिन बोले ना कुछ मिस्टेक हुआ, फिर दोबारा दिल्ली पर अधिकार करके और बहादुर शाह जफर को मार दिया गया, मतलब उनके बेटे को। ब्रिटिश शासक के विरुद्ध असंतोष का सबसे बड़ा कारण क्या था? डलहौजी का व्यापक व्यापक सिद्धांत। डलहौजी ने लगाया था हड़प नीति। हड़प नीति में क्या होता था बाबू? इन इसमें होता था कि जिसकी औलाद नहीं है उसकी सारी संपत्ति अंग्रेजों की हो जाएगी, तो इसके लिए लोग गुस्सा थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य केंद्र था, तो मुख्य केंद्र यहाँ पे कौन हो जाएगा? पंजाब, ये वाला, ये वाला, ये हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में था, पता होना चाहिए, मध्य प्रदेश और बुंदेलखंड। महारानी रानी लक्ष्मीबाई झांसी की थी ना, तो आपने सुना होगा कि बुंदेले हर बोलो की मुँह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी, तो वही बुंदेलखंड है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस गोपनीय संकेतों का प्रयोग किया गया था? तो यहाँ देखिए गुलाब का फूल और कमल, यहाँ पे चपाती और कमल, यहाँ पे हो जाएगा ये वाला सी ऑप्शन होगा। रोटी और कमल का फूल का इस्तेमाल किया गया था। ये क्रांति का संदेश है। अगर जिसके पास क्रांति का संदेश भेजना है कि हम लोग को क्रांति करना है, तो उसके पास क्या भेजा जाता था? चुपचाप रोटी और कमल का फूल भेज दिया जाता था। ठीक है। बहादुर शाह की मृत्यु कहाँ हुई? रंगून में, रंगून भेज दिया गया था। दिल्ली में विद्रोहियों का वास्तविक नेता कौन था? बख्त खां थे, याद रखिएगा। किस गवर्नर जनरल के समय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ हुआ था? तो यहाँ पे विलियम बैटिक नहीं, ये भी नहीं हो जाएगा। देखते हैं अगला ऑप्शन क्या है, कैनिंग हो जाएगा। कैनिंग, वैसे बेचारा कैनिंग की कोई गलती नहीं थी। कैनिंग जैसे ही आया ना संतावन में, छप्पन सत्तावन में, तब तक विद्रोह शुरू था। तो बताइए अब ये आते आते गलती थोड़े किया, गलती किया था डलहौजी, लेकिन इसका शासन समाप्त हो गया, रिटायर हो गया, तो बेचारा सब भुगतना पड़ा इसको। ठीक है। अब देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो यहाँ हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहता है, यहाँ बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक है, बहुत लोग थे, ये भी हो जाएंगे, नाना साहब भी हो जाएंगे, कुंवर सिंह भी हो जाएंगे। ठीक है। भारतीय सेना में एनफील्ड राइफल ये कब कब आरंभ किया गया था? तो अठारह सौ सत्तावन में इसको चलाया गया था, आरंभ किया गया था। ठीक है। यहाँ देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ? मेरठ से आरंभ हुआ, मेरठ के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया। बहादुर शाह के उत्तराधिकारी को किसने हत्या कर दिया? हडसन। इतना हार्ड व्यक्ति था, पहले तो बहादुर शाह को रंगून भेज दिए, पहले तो इसके सामने इसके बेटे की हत्या कर दी उत्तराधिकारी की। ठीक है।
इनमें से कौन सा सत्य है बताइए। तात्या टोपे को अंग्रेजों ने फांसी दिया था, ठीक है। तात्या टोपे नेपाल चले गए, तात्या टोपे झांसी की रानी के साथ युद्ध में मारे गए और तात्या टोपे ने अंग्रेजों को अधीनता स्वीकार कर दिया, ये तो गलत है, तात्या टोपे को भी फांसी दे दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, रानी लक्ष्मीबाई, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई युद्ध करते हुए मारी गई थी, तो वो ग्वालियर में मारी गई थी। उनका घोड़ा कालपी में गिर गिर गया था एक नाले में। कालपी एक जगह का नाम है। किस अधिनियम द्वारा भारत में कंपनी शासन समाप्त हो गया था? तो ये आपको पता है, भारत सरकार अधिनियम द्वारा अठारह सौ सत्तावन में समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। अब देखिए, अब देखो यहाँ अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद थे, भीमराव अंबेडकर थे, महात्मा गांधी। तो आपको पता होना चाहिए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान सभा के अध्यक्ष थे। अब देखिए, भारतीय संविधान का गठन कैबिनेट मिशन के अंदर किस वर्ष आएगा? तो 1946 में कैबिनेट मिशन आया, जिसमें कि तीन लोग आकर के ये मिशन बनाए थे। भारतीय संविधान, भारत की संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान पर स्पष्ट करती है? ब्रिटेन के संविधान से हम लोग कॉपी मारे हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट रहा। बहुत मेहनतों के बाद इतना क्वेश्चन बनाया गया था, तो बाबू प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। आवाज़ से लग रहा होगा कि आपके लिए कितना रात रात भर मेहनत करना पड़ा है, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे हम लोग। अब देखिए, अब आप एक मिनट, आपको जो भी डाउट होगा उसको आप कमेंट में बताइए कि इसके बाद वाला लेसन का आपका क्लियर है कि क्या है, अब किस तरह से आपको क्वेश्चन चाहिए, आप कमेंट कीजिएगा, उसके अनुसार अब वीडियो अपलोड किया जाएगा, ठीक है। Gyapan Academy और हम तो आपके साथ हैं ही, और जिस तरह से सहयोग बनेगा हम लोग पूरा अपना हंड्रेड परसेंट यानी कि पूरे तरह से दिलो जान से आपका सपोर्ट करेंगे, उसके लिए टेंशन नहीं लेना है, हम हैं अभी, टेंशन नहीं लेना है। और बहुत मज़ेदार तरीके से देखिए, समय तो कम है, नहीं तो आपको पूरा एक्सप्लेन करके समझाते हैं ना, और ट्रिक बता करके, बहुत सारा ट्रिक एडिट हुआ है लेकिन आकर के यहाँ पे स्क्रीन पर अपलोडेड नहीं हो पाया है क्योंकि समय के अभाव में, ठीक है। इससे आपको बहुत थोड़ा हेल्प मिलता है, लेकिन फिर भी बहुत मेहनत हुआ है। और आपकी तैयारी, अगर आप इतने क्वेश्चन में खुद से दोबारा प्रैक्टिस कर रहे हैं, और ये मान लीजिए कि सौ अगर क्वेश्चन है, अगर इसमें से पचास भी बना देते हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, पूरे के पूरे किताब को कंप्लीट करके फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।